बिसमिल्लाराम रहीम असलाम लेकुम दोस्तों आज हम आपके लिए हैं बहुत ही फ्रेशिंग से और एनरजी ट्रिंक की रेश्पी लेके आए हैं बहुत ही मज़े का हमारा आज हम मिलकशेक बनाएंगे तो रमधान में भी आगर आप इसको यूज करें सहरी और अफ्तार में तो यह आपको पूरा दिन इनरजाइस करेगा तो इसके लिए हमने लिए हैं कैले ख़जूरी हमने ले लिए और दूद लिया हमने तक्रीब हम 2 गलास यह हम 2 गलास बनाएंगे तो उसके इसाब से हम अब हम इनको ब्लाइंडर जग में ब्लैंड करते हैं और आपको दिखाते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम जग के अंदर खुजूरे शामिल करते हैं कि तक्रीबन आर से दासा दास हमने खुजूरे लिए उनको हमने गुट्लिया नकाल दी उनकी उसके बाद पदाम ले कि शूगर Mayड कर देंगे अपने टेट्स के साब से कम ज़य कर सकते हैं आप लोग कि दूद्ध कर एंगे इसमें थोड़ा सा तो अब हम थोड़ा दूद्ध शामिल करेंगे कि इसमें ताके एक दपर इसका कσα लेंड कर बाकि पिर बाद में इसको अंदर शामिल कर देог तो एक दफ़ा हम ने इसको blend कर लिया अब हम इसके न्दर बाकिछ दूद शामज कर देंगे और इसके बाद आज है पो अश्के दृष्ट में तो अब हम ध बराथ इसको blend करांगे अच्की आप हम मिलक्षेक हमने पना लिया एक तो मिलक्षेक वारा तो अब हम गलास ले लेंगे उसके अंदर आइस क्यूब च्वाह समय करेंगे और उसके बाद मिल्कषिक को गलास में टाल देंगे बहुत ही मज़े हमारा अर्मजी मिल्कशेक त्यार हो गया है आप इसको जरूर टाय कीजेगा अनर्जी से फूल है और आपको सारा दिन ये फ्रेश रखेगा स्पेशली रमजान के दुरान आप इसको लाजमी स्क्माल करें सहरो अफ़तार में और पूरा दिन आप अनर्जी से बरपूर आपका दिन कुछरेगा तो बदाम इसके उपर हम थोड़े से गानिशिंग कर देंगे ये उप्शनल है आप खाना चाहें तो कर सकते है तो उमीद है कि आपको आज की वीडियो बहुत पसांदाई होगी तो वीडियो को लाइक कर दें साथ देगे शेयर के बड़न पर क्लिक करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लादमी ओन कर लिया करें क्योंकि इसे हमारी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी तो दोस्तों आप से मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक अपना रेकितर ख्याल अल्ला हाफिस